Good morning student, welcome to our YouTube channel E R P K classes Patna. आज हम लोग देखेंगे पदार्थों का वर्गीकरण, जो CHEMISTRY का इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चैप्टर है आप लोग का। इसमें हम लोग पदार्थ का वर्गीकरण के बारे में देखेंगे कि पदार्थ का कितने भागों में बांटा गया, भौतिक वर्गीकरण, रासायनिक वर्गीकरण। भौतिक वर्गीकरण में हुआ ठोस, द्रव, गैस हुआ। रासायनिक वर्गीकरण में शुद्ध पदार्थ और अशुद्ध पदार्थ माने हुआ, ये सब शुद्ध पदार्थ मिश्रण, ये सब के बारे में हम लोग को डिटेल में हम लोग को पढ़ना है। इससे एक से एक क्वेश्चन फिक्स रहता है, डिप्लोमा में, आईटीआई में, अदर कंपटीशन में, हर जगह ही क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें। चलिए बिना देर किए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, मंजिल तो अभी पा मंजिल पाना तो अभी बाकी है, मंजिल पाना तो अभी बाकी है, इरादों की असली इम्तिहान बाकी है, तौली है मुट्ठी भर ज़मीन, अभी तो पूरा आसमान तौलना बाकी है। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पदार्थों का वर्गीकरण। पदार्थों का वर्गीकरण में हम लोग क्या पढ़ते हैं कि पदार्थ होता क्या है। तो पदार्थ क्या है, वह वस्तु जो स्थान घेरे, जिसमें भार हो, क्या कहलाता है, पदार्थ कहलाता है। जो वस्तु, कोई भी वस्तु हो जो स्थान घेर लेता है, जिसमें क्या होगा, भार होगा, वो क्या आपका कहलाएगा, पदार्थ कहलाएगा। जैसे में हवा, हवा जो स्थान घेरता है, पानी, गैस इत्यादि, यह सब क्या है, पदार्थ हैं। देखिए, भौतिक अवस्था के आधार पर, भौतिक अवस्था के आधार पर पदार्थ को तीन भाग में बांटा गया है। भौतिक अवस्था के आधार पर पदार्थ को तीन भाग में बांटा गया है। पहला हो जाता है ठोस, दूसरा होता है द्रव, तीसरा होता है गैस। ठोस, द्रव और गैस तीन अवस्था में बांटा जाता है। तो ठोस क्या होता है, द्रव क्या होता है, गैस क्या होता है। तो देखिएगा, ठोस, द्रव, गैस जो है, इसके बारे में आपको हम इसके बारे में हम आपको बताते हैं। पदार्थ की अवस्थाएं में, पदार्थ की अवस्थाएं में ठोस, द्रव, गैस हम लोग को क्या करना है, पढ़ना है। क्या करना है, ठोस, द्रव, गैस हम लोग को पढ़ना है। तो ठोस, द्रव, गैस में देखिए पदार्थ की अवस्था में तीन होता है। पहला होता है ठोस। तो पहला क्या होता है, ठोस। देखिए तीन बॉक्स आपको हम पारेंगे, एक ठोस का, एक द्रव का, एक गैस का। क्या पारेंगे, एक ठोस का, एक द्रव का, एक गैस का। जिसमें इसमें देखिएगा ठोस में क्या रहता है कि मॉलिक्यूल जो इसका रहेगा वो बहुत सटा सटा रहेगा। क्या रहेगा, बहुत सटा हुआ रहेगा। आप लोग को इसी से आप लोग को देखिए कितने नज़दीक नज़दीक, जितना नज़दीक नज़दीक रहेगा, इसमें थोड़ा सा द्रव्य में जो है थोड़ा सा दूर पे रहेगा ऐसे।
गैस में जो है कि और दूर रह जाएगा। ठीक है, आपका ये हो जाएगा ठोस हो गया, क्या हो गया ये आपका, ये आपका ठोस हो गया, ये आपका द्रव हो गया, ये आपका गैस हो गया। क्या हो गया, ठोस द्रव गैस। देखिए इसमें जो मॉलिक्यूल रहता है क्या रहता है, एकदम सटा हुआ सटा हुआ रहेगा। क्या रहेगा, सटा हुआ। इसमें थोड़ा सा क्या रहेगा, द्रव में थोड़ा सा थोड़ा सा स्पेस देकर रहेगा, और द्रव गैस में जो है कि बहुत ज़्यादा स्पेस में रहता है, गैसीय अवस्था में इसमें रहता है। इसी से हम लोग को क्या करना है, पता करना है। तो देखिए इसका यूज हम लोग बाद में करेंगे, कहाँ पर क्या यूज करेंगे देखिएगा। इसमें सबसे पहले आता है ठोस क्या होता है। तो ठोस होता क्या है, जिसका आयतन क्या होगा, आयतन व आकार दोनों निश्चित होगा, उसी को हम लोग ठोस बोलते हैं। ठोस क्या होता है, तो ठोस जिसका आयतन एवं आकार दोनों निश्चित होता है उसी को हम लोग ठोस बोलते हैं। जिसमें पत्थर हो जाएगा, कोयला हो जाएगा, इसका आकार व आयतन दोनों निश्चित होता है। दूसरा द्रव्य जिसका आयतन निश्चित होगा लेकिन आकार अनिश्चित होगा। क्या होगा, द्रव में क्या होता है कि आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार अनिश्चित होता है। मीन्स क्या, जिस पात्र में इसको हम रखेंगे उसी का वो रूप धारण कर लेगा। क्या कर लेगा, जिस पात्र में इसे हम रखते हैं उसी का स्थान यह ग्रहण कर लेता है। जैसे मैं पानी, पानी को जिस पात्र में रखिएगा उसी का स्थान वो ग्रहण कर लेगा। दूध क्या है, तेल, जितना सब है ये आपका द्रव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, द्रव आपका हो जाएगा। तीसरा हम लोग देखते हैं गैस। क्या देखते हैं, गैस। इसका आकार व आयतन दोनों अनिश्चित होता है, जैसे में कोल गैस, मार्श गैस इत्यादि, जिसका आकार व आयतन दोनों अनिश्चित होता है। हम कोल गैस, इसका मार्श गैस को सी एच फोर भी बोलते हैं, याद रखिएगा। मार्श गैस को हम बोलते हैं सी एच फोर बोलते हैं। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट इसमें देखते हैं कि ठोस ठोस द्रव और गैस के कुछ समान गुण है जो बढ़ते क्रम में दिया गया है। तो बताइएगा गतिज ऊर्जा में क्या होगा, गतिज ऊर्जा माने गतिज ऊर्जा क्या होता है, गतिज ऊर्जा माने प्रकाश का वेग कोई आ रहा है मान मीन्स, तो वो माने कि सबसे ज़्यादा किस में क्रॉस करेगा, माने कि किसमें ज़्यादा पार करेगा, तो इसी का यूज हम लोग इसमें करते हैं। देखिए इसमें यूज करते हैं गतिज ऊर्जा। बताइएगा इसके बीच क्या है, इसके बीच तो कम स्थान छोड़ा गया है, तो अगर स्थान इसमें कम छोड़ा गया तो इसमें बहुत लेट से आएगा। ठीक है, लेट देर से आएगा क्योंकि इसके अंतराण्विक आकर्षण बल जो है कि एक दूसरे के बहुत नज़दीक में है, इससे थोड़ा सा हट के हैं, इससे माने कि थोड़ा सा और हट के हैं, तो सबसे ज़्यादा गतिज ऊर्जा होगा तो इसमें होगा, गैस में होगा, फिर उसके बाद क्या होगा, द्रव में होगा, और जिसमें ठोस में होगा, क्योंकि जिसमें ज़्यादा स्थान ज़्यादा ज़्यादा स्थान खाली रहेगा उसी में गतिज ऊर्जा ज़्यादा होगा, तो गैस में सबसे पहले, उसका द्रव में, उसके बाद ठोस में होगा। तो उसी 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 के लिए हम फिगर को बनाए थे। यहाँ पर देखिएगा गतिज ऊर्जा, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि गतिज ऊर्जा किस में होगा सबसे ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा गैस में होगा, उसके बाद द्रव में होगा, उसके बाद ठोस में होगा। घनत्व सबसे ज़्यादा किसका होता है, तो घनत्व पता ही है कि घनत्व किसका होता है, तो घनत्व इसका सबसे नज़दीक अगर जो रहेगा जिसका मॉलिक्यूल रहेगा, अंतराण्विक आकर्षण बल जो कम जो बहुत नज़दीक में रहेगा उसका सबसे अच्छा, फिर द्रव का, फिर गैस का। आप लोग याद रखना घनत्व में होगा। अंतराण्विक आकर्षण बल, बताइए अंतराण्विक आकर्षण बल किसमें है? तो अणु एक दूसरे को पकड़ कर किसमें रखे हुए हैं? तो ठोस में देख रहे हैं कि एक दूसरे को बहुत काफ़ी नज़दीक में है, तो काफ़ी नज़दीक में तो अंतराण्विक आकर्षण बल सबसे ज़्यादा होगा, तो ठोस में होगा, फिर द्रव में होगा, फिर गैस में होगा। फिर क्या रहा है अंतराण्विक का स्थान, अंतराण्विक स्थान किस में होगा? स्थान सबसे ज़्यादा किस में? तो अंतराण्विक स्थान जो होगा सबसे ज़्यादा गैस में होगा, क्योंकि एक दूसरे से बहुत दूरी पर है अंतराण्विक स्थान, ठीक है। तो आपका गैस हो जाएगा, फिर द्रव हो जाएगा, फिर ठोस हो जाएगा। अंतराण्विक आकर्षण वाला स्थान में बहुत अंतर स्थान में गैस वाला होगा। फिर आता प्रत्यास्था, प्रत्यास्था सबसे ज़्यादा किसका होता है? ठोस का होता है, फिर द्रव का होता है, फिर गैस का होता है। क्या होता है प्रत्यास्था आपका क्या होगा? ठोस का, द्रव का, गैस का। अब आता है ससंजक बल, ससंजक बल किस में ज़्यादा लगेगा? तो ठोस में लगेगा, क्योंकि अंतराण्विक आकर्षण बल सबसे ज़्यादा है, तो ठोस में, फिर द्रव में, फिर गैस में। विसरण है, क्या है? विसरण, क्या होगा? तो विसरण, विसरण किस में सबसे ज़्यादा फैलेगा? किस में सबसे ज़्यादा? गैस में, द्रव में, फिर ठोस में। क्या होगा? गैस, द्रव, ठोस में। हम आशा करते हैं कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। इसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, आप लोग अच्छे से इसको देख लीजिएगा। अब आते हैं क्या इसमें कि ठोस द्रव के अलावा पदार्थ के दो अवस्था और होती है। क्या होता है? ठोस द्रव के अलावा पदार्थ के दो अवस्था और होती है। एक बोला जाता है प्लाज्मा अवस्था, एक बोला जाता है बोस, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट बोला जाता है। तो पदार्थ की चौथी अवस्था को प्लाज्मा अवस्था कहते हैं और पांचवी अवस्था को बोस आइंस्टीन क्या बोलते हैं? कंडेंसेट बोलते हैं। तब प्लाज्मा अवस्था होता क्या है? तब प्लाज्मा अवस्था के बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि प्लाज्मा अवस्था प्लाज्मा का कोई निश्चित आकार एवं निश्चित आयतन नहीं होता है। क्या होता है? प्लाज्मा का कोई निश्चित आकार एवं आयतन नहीं होता है। तो प्लाज्मा का कोई निश्चित आकार एवं आयतन नहीं होता है, हाँ, निश्चित आकार एवं आयतन नहीं होता है। प्लाज्मा का पहचान सबसे पहले कौन किए थे? तो प्लाज्मा का पहचान सर विलियम ग्रुप्स के द्वारा अठारह सौ उनासी ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था? किसके द्वारा? तो सर विलियम ग्रुप्स के द्वारा, sir William, sir William Crookes से। क्या है? सर विलियम क्रूक्स के द्वारा, ठीक है, सर विलियम क्रूक्स के द्वारा किया गया था। कब? अठारह सौ उनासी ईस्वी में किया गया था। लेकिन प्लाज्मा का नाम इरविंग लैंगम्यूडर ने दिया था। प्लाज्मा का नाम कौन दिया था? तो इरविंग लैंगम्यूडर ने दिया था प्लाज्मा का नाम। यह पदार्थ की कितनी कौमी अवस्था है? तो चौथी बार पूछा जाता है क्वेश्चन कि पदार्थ की कितनी अवस्था, तो चौथी अवस्था में इसको, ठीक है। फिर देखते हैं इसके आगे कि प्लाज्मा अवस्था का तापमान लगभग जो होता है बीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड सेल्सियस होता है, सेल्सियस होता है। तो मीन्स क्या होता है? बीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड होता है। क्या होता है? प्लाज्मा अवस्था का तापमान, ठीक है। इसके बाद देखते हैं सूर्य एवं तारों, सूर्य एवं तारों की ऊष्मा प्लाज्मा अवस्था के कारण होती है। सूर्य एवं तारों के बीच ऊष्मा जो होता है, ऊष्मा, ऊष्मा प्लाज्मा अवस्था के कारण होता है। अब आते हैं पांचवा में पढ़ना हम लोग को पदार्थ के पांचवा अवस्था तो बोस आइंस्टीन, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट होता है। यह पदार्थ की केमी अवस्था है, तो पांचवी अवस्था है। क्या है? पदार्थ की पांचवी अवस्था है।
फिर हम लोग पढ़ते हैं पदार्थ में होने वाले परिवर्तन को। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका है कि पदार्थ में होने वाले से क्वेश्चन पूछा जाता है कि पदार्थ में होने वाला परिवर्तन होता क्या है। मेनली हम बताते हैं पदार्थ में दो प्रकार का परिवर्तन होता है, एक भौतिक परिवर्तन होता है, एक रासायनिक परिवर्तन होता है। तो भौतिक परिवर्तन किसे कहते हैं? तो भौतिक परिवर्तन एक होता है अस्थायी परिवर्तन है। इस परिवर्तन में कोई पदार्थ परिवर्तित होने के बाद पुनः अवस्था में आ जाता है। क्या होता है कि मीन्स कहा जा यह जाता है कि भौतिक भौतिक परिवर्तन उसे कहते हैं कि जिसको एक बार यूज करेंगे तो उसको दोबारा हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, अपनी पूर्व अवस्था में आ जाता है। तो यह एक अस्थायी परिवर्तन है। क्या एक अस्थायी परिवर्तन है? इसका परिवर्तन में कोई भी पदार्थ परिवर्तित होने के बाद पूर्व अवस्था में आ जाता है। तो पूर्व अवस्था में क्या आएगा? तो मोमबत्ती का पिघलना। बताइएगा मोमबत्ती का पिघलना क्या है? तो क्या भौतिक परिवर्तन है क्या कि माने कि एक बार यूज होने के बाद दोबारा भी यूज कर सकते हैं? तो मोमबत्ती का पिघल जाएगा फिर से उसको बना के यूज करेंगे। जैसे पानी से बर्फ़ का बनना, तो पानी से बर्फ़ का बनना क्या है? सब क्या भौतिक परिवर्तन है कि पानी से बर्फ़ बन गया, फिर बर्फ़ क्या हुआ, बर्फ़ को फिर से लेके फिर पानी पानी बनाएंगे, पानी को फिर से बर्फ़ बनाएंगे, ये सब प्रोसेस चलते रहेगा। तो मीन्स क्या बोल रहे हैं कि पदार्थ माने भौतिक परिवर्तन उसे कहते हैं कि जो माने कि जिसका यूज हम लोग कर सकते हैं। मीन्स एक बार चेंज होने के बाद भी दोबारा उसको हम पुनः अवस्था में इसको ला सकते हैं, उसी को हम लोग भौतिक परिवर्तन कहते हैं। बस एक ही पॉइंट याद करना है कि भौतिक परिवर्तन उस परिवर्तन को कहते हैं जिसका एक बार परिवर्तन होने के बाद पूर्व अवस्था में वो आ जाता है, उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। जैसे मोमबत्ती का पिघलना, जैसे पूछ देगा मोमबत्ती का जलना, तो मोमबत्ती का जलना तो रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा, लेकिन पिघलना, पिघल जाएगा तो फिर से यूज कर सकते हैं। तो this is the भौतिक परिवर्तन। आइए पढ़ते हैं नेक्स्ट, रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन क्या होता है कि यह एक अस्थायी परिवर्तन है। इस परिवर्तन में कोई पदार्थ परिवर्तित होने के बाद पुनः अपनी अवस्था में नहीं आता। तब पुनः अवस्था में नहीं आता है क्यों? देखिए हम समझाते हैं एग्जाम्पल से कि मान लीजिए आपके पास कागज़ है, ठीक है, कागज़ है, कागज़ को आप जला दिए, जला दिए तो क्या बन गया? राख। राख को क्या फिर से हम कागज़ बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। तो this is the रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन उस परिवर्तन को कहते हैं जो एक बार परिवर्तित होने के बाद दोबारा इसको यूज हम नहीं कर सकते हैं, दोबारा उसके अवस्था में नहीं ला सकते हैं, उसी को हम लोग बोल सकते हैं रासायनिक परिवर्तन। जिसमें देखिए मोमबत्ती का जलना, तो मोमबत्ती का पिघलना तो भौतिक परिवर्तन, मोमबत्ती का जलना, खाना का पचना, ये सब क्या है रासायनिक परिवर्तन। लकड़ी का जलना, लोहे पर जंग लगना, दूध से दही का बनना। तो लोहे पर जंग लगना किसके कारण होता है? तो ऑक्सीकरण के कारण होता है। किसके कारण होता है? ऑक्सीजन के कारण होता है। ऑक्सीकरण के कारण इसमें जंग लगता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग को आशा करते हैं कि आप लोग को ये अच्छा लगा, माने कि समझ में आ भी गया होगा कि भौतिक परिवर्तन जो होता है कि एक बार चेंज होने के बाद पूरा उसको यूज कर सकते हैं, रासायनिक परिवर्तन एक बार चेंज होने के बाद उसको यूज नहीं कर सकते हैं। अब देखते हैं कि लोहे पर जंग लगना, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोहे पर जंग लगना से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग को पूछा जाता है। तो बस अच्छे से हमको इसको देख लेना है कि लोहे पर जंग लगना, तो लोहा पर जंग लगना क्या होता है?
भौतिक परिवर्तन होता है कि रासायनिक परिवर्तन? और लोहा पर एक बार जंग लग गया तो पुनः उस अवस्था में नहीं प्राप्त कर सकते थे। लोहे पर जंग लगना क्या अनुसार परिवर्तन होगा? रासायनिक परिवर्तन होगा। क्या होगा? कौन सा परिवर्तन होगा? रासायनिक परिवर्तन। लोहे पर जंग ऑक्सीजन और नमी के नमी की उपस्थिति में लगता है। ऑक्सीजन जहाँ पर रहेगा, नमी जहाँ रहेगा, तो उसी पर क्या करता है कि लोहे पर जंग लगना स्टार्ट हो जाता है। लोहे पर जंग लग जाता है तो क्या हो जाता है, उसका भार क्या होता है, बढ़ जाता है। भार बढ़ जाएगा तो उसका आयु घट जाएगा। इस पर क्या होता है, लाल भूरे रंग का परत चढ़ जाता है। क्या इस पर चढ़ जाता है? लाल भूरे रंग का परत चढ़ जाता है। पूछेगा कि जंग लगने से कौन सा चढ़ता है परत, तो लाल भूरे रंग, ठीक है, लाल भूरे रंग की क्या करता है, परत चढ़ जाता है। लोहे पर जंग लगने से उसका क्या होता है, भार बढ़ जाता है। लोहे पर जंग लगने से उसका आयु घट जाता है। लोहे पर जंग अगर लगेगा तो उसका क्या होगा, भार बढ़ जाएगा, क्योंकि अवांछनीय पदार्थ का निर्माण होगा। कोई भी चीज़ पर अगर अवांछनीय पदार्थ का निर्माण होता है तो उसका भार क्या होता है, बढ़ जाता है। ठीक है, इसमें और देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि लोहे का जंग से बचाने के लिए, लोहे को जंग से बचाना है तो क्या करेंगे, जस्ते का लेपन करेंगे। यह प्रक्रिया क्या कहलाता है, जस्तीकरण कहलाता है। तो लोहे को जंग से बचाने के लिए क्या करते हैं, इस पर इस पर क्या करते हैं, लेपन करते हैं। इस प्रक्रिया को हम लोग जस्तीकरण प्रक्रिया कहते हैं। ठीक है, लकड़ी देखिए, लकड़ी को कीड़े मकोड़े से बचाने के लिए, लकड़ी जो होता है कि कीड़े मकोड़े से बचाने के लिए उस पर जिंक क्लोराइड का लेपन किया जाता है। किसका लेपन किया जाता है? जिंक क्लोराइड का लेपन किया जाता है। क्या किया जाता है? जिंक क्लोराइड का लेपन किया जाता है। क्या किया जाता है? जिंक क्लोराइड का लेपन किया जाता है। देखिएगा जिंक को जस्ते, देखिए यहाँ पर क्या है, जस्ते लिखा हुआ है, जस्ते, जस्ते की कमी से जो होता है ना, क्या होता है, जस्ते की कमी से क्या होता है, जस्ते की कमी से धान में खैरा रोग होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए खैरा रोग किसके कारण होता है, तो जस्ते की अगर कमी रहेगा तो धान में कौन सा रोग होगा, खैरा रोग होगा। क्या होगा, धान, धान में क्या होगा, खैरा रोग होगा। अब देखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे ही बता देते हैं। देखिए कभी कभी पूछा जाता है तत्व यौगिक के मिश्रण को कैसे हम पहचान कर सकते हैं। तत्व, इसका नेक्स्ट क्लास में हम लोग बताएंगे, लेकिन देख लेते हैं थोड़ा सा। तत्व यौगिक मिश्रण, देखिए पूछता है कोई कि कौन सा तत्व है कौन यौगिक, हमको पता नहीं चलता, तो नहीं चलता उसी को हम अब बता देते हैं कि आज के बाद दिक्कत आप लोगों को नहीं होगा। तत्व जो होगा ना अकेले रहेगा, क्या रहेगा, हमेशा अकेले रहेगा। क्या रहेगा, हमेशा अकेले रहेगा। जैसे मैं ले लीजिए एग्जाम्पल में हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ठीक है, क्या होगा, तत्व जो होगा हमेशा अकेले रहेगा। यौगिक जिसका सूत्र होगा, याद रखिएगा, जो बता रहे हैं बस रामबाण है, बस अच्छे से देख लेना है। जिसका सूत्र हो, ठीक है, जिसका सूत्र हो वो क्या कहलाएगा, आपका यौगिक कहलाएगा। जैसे सर एग्जाम्पल इसका बताइए, तो एग्जाम्पल में ले लीजिएगा, क्या लेंगे, सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड ले लीजिए, एच टू ओ जल का जो होता है, ठीक है, जिसका सूत्र होगा यौगिक होगा, ठीक है, जिसका सूत्र होगा वो यौगिक होगा, और जिसका सूत्र नहीं होगा क्या होगा, जिसका सूत्र नहीं होगा, जिसका सूत्र, ठीक है, जिसका सूत्र नहीं होगा क्या कहलाएगा, यौगिक कहलाएगा। मीन्स एग्जाम्पल में शरबत ले लीजिए, इसका कोई सूत्र नहीं होता है, क्या होगा, शरबत ले लेते हैं, और कुछ ले लेते हैं क्या, विस्फोटक ले लेते हैं। कोई भी चीज़ को अगर बम विस्फोट जो अगर करवाता है विस्फोटक, चाहे एटम बम ले लेते हैं, एटम बम मीन्स ले सकते हैं परमाणु बम, परमाणु बम, ये सब क्या होता है, आपका मिश्रण कहलाता है। तो आपको एक ही बात बताएं कि जिसका सूत्र होगा तत्व क्या होगा, अकेले सूत्र अकेले रहता है, और यौगिक क्या होगा, एक या एक से अधिक अधिक का सूत्र होगा, क्या होगा, एक या एक से अधिक का सूत्र होगा, जिसका कोई सूत्र नहीं होता है। जैसे मैं रहेगा, फिर एक और एग्जाम्पल लेते हैं, वायु, बहुत ज़्यादा पूछता है वायु वाला। वायु क्या है, तो वायु एक मिश्रण है, वायु का कोई सूत्र नहीं होता है, ठीक है, वायु का कोई सूत्र नहीं होता है, शरबत का कोई सूत्र नहीं होता है। ये सब आपको अच्छे से देख लेना है कि तत्व अकेले रहता है, यौगिक जिसका सूत्र होता है, मिश्रण जिसका सूत्र नहीं होता है। इससे आपका दुनिया का हर क्वेश्चन को आप पहचान सकते हैं कि कौन यौगिक है, कौन मिश्रण है, कौन तत्व है। तत्व अकेले रहेगा, जिसका यौगिक जिसका सूत्र होगा, मिश्रण जिसका कोई सूत्र नहीं होगा। जैसे वायु पूछेगा क्वेश्चन, कभी कभी पूछा जाता है कि बताइएगा हीलियम एक तत्व है जबकि वायु एक क्या है, यौगिक है, मिश्रण है। बहुत लड़का लोग मान देता है कि यौगिक है, यौगिक नहीं है, इसका सूत्र नहीं होता है, तो वायु का सूत्र नहीं होता है, इसलिए यह एक प्रकार का मिश्रण है, ठीक है। हम आशा करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thank you all of you.